नमस्कार, आप देख रहे हैं The Buzz Story, मैं हूँ मेघा सिंह। अगर बात करें भारत के इतिहास की तो सम्राट अशोक के समय में भारत को गोल्डन पीरियड माना जाता था। उस समय भगवान बौद्ध का काफ़ी प्रचलन था, काफ़ी माना जाता था। अगर बात करें डॉक्टर बी आर अंबेडकर की तो वे भी बौद्ध धर्म को काफ़ी मानते थे। उन्होंने इन पे काफ़ी किताबें भी लिखी है। अगर बात करें बौद्ध बौद्ध धर्म की तो भगवान बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने इसकी स्थापना की थी। बौद्ध धर्म लोगों को प्रेम, करुणा और मिलजुल कर रहना सिखाता है। तो चलिए आज हम मौजूद हैं भारतीय बुद्धिस्ट सोसाइटी में और हमारे साथ मौजूद हैं प्रेसिडेंट Jainendra Kumar Tathagat. सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
मेघा जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप
जी सर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी इस सोसाइटी के बारे में कि इसकी स्थापना कैसे हुई और इसकी हिस्ट्री क्या रही है।
देखिए, Bharatiya buddhist society Mahasangh doctor B R Ambedkar, जिनको हम बाबा साहब के नाम से प्यार से पुकारते हैं। बाबा साहब 4 मई उन्नीस सौ चौवन को the Buddhist society of India की स्थापना की और बाबा साहब पाँच लाख लोगों को लेकर 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में बौद्ध धर्म की दीक्षा प्राप्त की। बाबा साहब का सपना था बौद्धमय भारत को बनाना और बौद्धमय भारत का मतलब है दया, प्रेम, करुणा और समानता पर आधारित भारत का निर्माण करना, इसकी सामाजिक व्यवस्था की निर्माण करना, जहां गैर बराबरी नहीं हो, छुआछूत नहीं हो, अस्पृश्यता के लिए कोई जगह नहीं हो, मानव मानव के बीच तमाम प्रकार के भेदभाव, रंग भेद, सारे भेद को समाप्त कर मानवता की संदेश को, जिस संदेश को तथागत गौतम बुद्ध ने दिया, उनको प्रचार प्रसार करना और भारत की जो पुरानी गौरवशाली जो इतिहास है, जो इतिहास सम्राट अशोक के समय
जी।
भारत को स्वर्ण युग कहा जाता था, उस समय हमारे देश की जो सीमाएं थी, ईरान तक, कंबोडिया तक फैली हुई थी। बाबा साहब का सपना था अखंड भारत, जो सम्राट अशोक के समय है, उसको पुनर्स्थापना करना, और पुनर्स्थापना धम्म पर ही हो सकता है। बाबा साहब बौद्ध धर्म स्वीकार करने के पीछे सबसे बड़ा तर्क रहा कि हिंदू धर्म में जो बुराइयाँ हैं, जो पाखंड है, गैर बराबरी है, मानव मानव के बीच भेदभाव है, मानव को मानव के रूप में जीने की अधिकार को वंचित करता है, उस व्यवस्था के विरुद्ध जो हमारा प्राचीनतम तथागत गौतम बुद्ध इस देश में पैदा लिए और आज उनके विचारधारा को 86 कंट्री में छियासी देशों में लोग मान रहे हैं। और बुद्ध धर्म का जो बुनियाद है, दया, प्रेम, करुणा पर आधारित है, मानव मानव के बीच प्रेम पर आधारित है। और उस समय जो सम्राट अशोक के समय जो भारत था, उस समय जातीय व्यवस्थाएँ समाज में नहीं थी। समाज में गणतांत्रिक व्यवस्थाएँ थी और सम्राट अशोक के समय भारत में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की विश्वविद्यालय था, चिकित्सा के केंद्र था, नालंदा का विश्वविद्यालय, तक्षशिला का विश्वविद्यालय, जहाँ विदेशी यात्री, विदेशी छात्र पढ़ने आते थे, भारत के संस्कृति पर, बौद्ध धर्म पर शोध करते थे, जिसको हिंदूवादी पुरातन और सांप्रदायिक लोगों ने हमारे अंतर्राष्ट्रीय जो दीक्षा का केंद्र था, जो विश्वविद्यालय था, उसको पहले खत्म करने की कोशिश किया। सम्राट अशोक ने पूरे देश में चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों का निर्माण कराया और चौरासी हजार बौद्ध स्तूप वो शांति का प्रतीक है। इसलिए जब हम भारत का कॉन्स्टिट्यूशन को देखते हैं, उस पर जो अशोक स्तंभ है, वो हमारा बौद्धा पीरियड की याद करता है। जो उसमें गोल चक्र है, उसको हम धमम चक्र कहते हैं। तो हमारा मकसद तथागत गौतम बुद्ध के विचारों पर, बाबा साहब के विचारों पर आधारित पंचशील के सिद्धांतों पर।
समाज का निर्माण करना है। बाबा साहब जो 4 मई उन्नीस सौ चौवन को बुद्धिस्ट सोसाइटी का निर्माण किया, वो बुद्धिस्ट सोसाइटी अपने उद्देश्यों से भटक चुकी है, कई एक टुकड़े में बढ़ चुकी है। तो हमने बाबा साहब के उद्देश्य को पूरा करने के लिए हमने Bharatiya buddhist society mahasangh की स्थापना किया और इसका उद्देश्य बौद्ध धर्म को प्रचार प्रसार करना, चौरासी हजार जो बौद्ध स्तूप हैं उसको पुनर् पुनरुद्धार की हम मांग करते हैं, जो आज मंदिरों के रूप में तब्दील बहुत जगह कर दिया गया है, उसको सौंपा जाए। और हम यह भी डिमांड करते हैं कि भारत को अखंड भारत और स्वर्णिम इतिहास को लाने के लिए जो हमारे प्रधानमंत्री जी का भी प्रयास है, तो हम उस प्रयास के संबंध में हमारी ये अपील है कि बौद्ध साहित्य को बच्चे को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए कि बच्चे बौद्ध साहित्य को पढ़ें, तथागत गौतम बुद्ध को पढ़ें। जब बच्चे पढ़ेंगे अच्छे संस्कार पैदा होगा और धर्म पर आधारित जब समाज पैदा लेगा तो हमारा भारत पुनः अपने अतीत काल के इतिहास को पुनः वो दोहरा देगा।
सर, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपने अतीत के बारे में सर, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपने अतीत के बारे में कहा कि हमारा अतीत में, हमारे इतिहास में लोग बाहर से पढ़ने आते थे। आपने नालंदा की चर्चा की, आपने तक्षशिला की चर्चा की, आपने बौद्ध धर्म के बारे में बताया। तो सर, अब क्या डिफरेंस है अब के भारत में और पहले के भारत में क्या डिफरेंस है? क्यों वहाँ से फिर लोग, भारत पिछड़ता जा रहा है, क्यों आगे नहीं बढ़ पा रहा है उस इतिहास में?
देखिए, उस समय जो सम्राट अशोक की भारत थी, भारत में वर्ण विहीन, जाति विहीन समाज थी और बौद्ध धर्म पर आधारित दया, प्रेम, करुणा और परस्पर सहयोग पर आधारित समता मूलक समाज था, जिसके कारण तमाम वर्ग के लोगों को शिक्षा पाने का अधिकार था। आप गौर करेंगे कि बुद्धा पीरियड में नारियों का सबसे ज्यादा सशक्तिकरण हुआ। आम्रपाली जो एक नर्तकी थी, बौद्ध भिक्षु बनी। चरवाक ऐसे ऋषि पैदा लिए। और हमारे यहाँ जो शिक्षा के केंद्र, क्यों शिक्षा के केंद्र खोले गए बड़े बड़े विश्वविद्यालय खोले गए और विश्वविद्यालय और शिक्षा केंद्र का आधार शोध पर आधारित था, अनुसंधान पर आधारित था। उस समय हमारी टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप थी कि चाइना से लोग, जापान से, दुनिया के तमाम देशों से लोग यहाँ आते थे पढ़ने और शोध करने के लिए आते थे, चाहे चिकित्सा के क्षेत्र में हो या धर्म के क्षेत्र में हो। तो वो हमारा इतिहास खत्म होने का कारण है कि सांप्रदायिक और मनुवादी ताकतों ने पहला और विदेशी आक्रमणकारियों ने पहले हमारे बौद्ध धार्मिक स्थलों को तोड़ने का काम किया, शिक्षा के केंद्रों को नष्ट करने का किया और जो हिंदू धर्म के जो लोग हैं उन्होंने जाति आधारित जब व्यवस्था पैदा ली तो शिक्षा का अधिकार कुछ ही लोगों के पास था, जिसके कारण आम लोग शिक्षा प्राप्त करने से वंचित हो जाते थे, शोध अनुसंधान करने से वंचित हो जाते थे। इसलिए बौद्धा पीरियड अगर पुनर् बौद्धमय भारत अगर बनेगी, आज तथागत गौतम बुद्ध के विचारों को अनुसरण करते हुए डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जब भारत के संविधान की रचना की, उसमें शिक्षा के अधिकार सबों के लिए दरवाजा खोला। आज अनुसंधान पर जोर देने की सवाल है और धर्म एक ऐसी चीज है जो लोगों को आपस में जोड़ता है, प्रेम का सिद्धांत देता है, लोगों को परस्पर मदद करने की सिद्धांत देता है, दया करुणा का संदेश देता है। तो समाज में जो बुराइयाँ हैं वो बुराइयाँ दूर होगी। और अगर आप पंचशील के सिद्धांतों को पढ़ेंगे, अष्टांगिक मार्गों को चलेंगे, तो उसमें हमारे बौद्ध धर्म में है नशा के विरुद्ध, शराब के विरुद्ध, झूठ, बदचलन, तमाम तरह के सामाजिक अपराधों को परित्याग जो लोग करेंगे वही बौद्ध धर्म को स्वीकार करेंगे। हमारा लक्ष्य Bharatiya buddhist society mahasangh का है धमम दीक्षा केंद्र की स्थापना, अनाथालय की स्थापना, तकनीकी शिक्षा केंद्रों की स्थापना करना और इन शिक्षा केंद्रों के माध्यम से समाज के जो अंतिम तबका पर, पैदान पर खड़ा जो बच्चे हैं जिनके पास प्रतिभा है, आर्थिक संसाधन नहीं है, वो पढ़ाई नहीं कर सकते हैं, उन्हें धमम दीक्षा के साथ साथ उन्हें तकनीकी शिक्षाओं का ज्ञान देकर समृद्ध भारत, बौद्धमय भारत और तकनीक भारत से युक्त भारत का निर्माण करना हमारा लक्ष्य है। इसके लिए हम पूरे देश में केंद्र खोल रहे हैं। पूरे देश में हम तथागत गौतम बुद्ध की साहित्य के लिए पुस्तकालय की स्थापना, बाबा साहेब ने एक पुस्तक लिखी है जिसको ताइवान ने प्रकाशित किया है, भगवान बुद्ध और उनका धर्म।
जी। जी।
लाखों के संख्या में हमने इस पुस्तक को, इस पुस्तक को ताइवान के सहयोग से मंगाया है कि हमारे जो लोग हैं इसको पढ़ें। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर केवल दलितों के लीडर नहीं थे, इस देश ही नहीं पूरे विश्व के महान चिंतककार और दार्शनिक थे। और उन्होंने जब भारत का संविधान लिखा तो भारत के संविधान में तमाम वर्गों के लिए, उनके अधिकारों के लिए, चाहे नारी के सवाल हो, श्रमिकों का सवाल हो या कमजोर वर्गों का सवाल हो, पूरे देश के लोगों के लिए उन्होंने लिखा। तो अगर बौद्धमय भारत अगर हम बनाते हैं तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बताए मार्गों पर चल करके हम भारत, मजबूत भारत, सशक्त भारत और बौद्धमय भारत का निर्माण हमारा लक्ष्य है।
सर, तो जैसे आपने इतना कुछ बताया, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि इससे कोई, इस संस्था से लोग कैसे जुड़े?
इसके लिए देखिए, कोई भी व्यक्ति हमारे धर्म में जुड़ने के लिए कोई आडंबर नहीं है, बहुत साधारण, क्योंकि डिफरेंसेज अन्य धर्मों और इसमें है। हमारे यहाँ पंचशील का सिद्धांत है और उस सिद्धांत को लोग मानेंगे। देखिए, हमारा सिद्धांत है बुद्धम शरणम गच्छामि, धमम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। बुद्ध मतलब बुद्धि के शरण में हम जाते हैं, हम धम्म के शरण में जाते हैं और संघ के शरण में जाते हैं। यही तीन सूत्र है इसकी दीक्षा का। और ये दीक्षा का एकदम साधारण सूत्र है।
कि हम बुद्धि के शरण में जाते हैं। तो हम बुद्धि के शरण में जाएँगे, ज्ञान के शरण में जाएँगे और विज्ञान के शरण में जाएँगे तो हम अंधकार से मुक्त होंगे। धमम के शरण में अगर हम जाते हैं तो धमम के शरण का शरण का मतलब है कि हम धर्म के मार्ग पर चलते हुए चलने का संकल्प लेते हैं, हम किसी प्रकार की कोई गलती नहीं करेंगे और संघ के बताए हुए मार्ग पर हम चल करके हम बौद्ध बनने की कोशिश करते हैं। हमारा साधारण संकल्प है, कोई आडंबर नहीं है। तीन मंत्र का जाप कर लीजिए पंचशील का। पंचशील में पंचशील में भी कोई अथी नहीं है, झूठ नहीं बोलना, बेविचार नहीं करना, चोरी नहीं करना, है, शराब नहीं पीना। तो ये सिद्धांतों को मानना, जो मान लिया वही बौद्धिस्ट हो गया। इसलिए हमारे यहाँ कोई आडंबर नहीं है।
सर तो ये भारतीय बुद्धिस्ट सोसाइटी जो है जी।
आप पूर्णतः भारतीय धर्म है। जी।
सर तो ये भारतीय बौद्धिस्ट जो सोसाइटी है महासंघ जो है उसको आप फ्यूचर में कहाँ देखते हैं? आप कहाँ तक ले जाना चाहते
देखिए, फ्यूचर में तो हम ये देखते हैं कि ये बौद्धमय भारत बनाना, और बौद्धमय जब भारत बन जाएगा तो स्वतः एक नई राजनीतिक शक्ति पैदा लेगी और इस देश पर जो शासन होगा बौद्ध धर्म पर आधारित धम्म दीक्षा से लैस व्यक्ति ही भारत पर शासन करेंगे और भारत का इतिहास को पुनर्दोहराएंगे।
हैं? जी।
सम्राट अशोक के इतिहास को पुनः दोहराना हमारा लक्ष्य है और बौद्ध धर्म को प्रचार प्रसार करना लक्ष्य है। हमारा किसी धर्म के प्रति कोई घृणा की भावना नहीं है। तथागत गौतम बुद्ध सारे धर्मों को आदर करते थे, तो हमारा लक्ष्य यही।
जी बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद मेघा जी।
तो हमने बातचीत की Bharatiya buddhist society mahasangh के प्रेसिडेंट से और उनसे जाना बौद्ध धर्म के बारे में, भारत के इतिहास के बारे में और इस सोसाइटी के बारे में इनके फ्यूचर प्लान्स क्या है, अभी ये ग्राउंड लेवल पे क्या काम कर रही है और बौद्ध धर्म को किस लेवल पे ले जाना चाहती है भारत में। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहिए the buzz story के साथ। धन्यवाद।